नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका यह में इंडिया किचन पर आज मैं आपसे शेयर करूंगा मांडेली फिश फ्राई जिसे मीन फिश भी बोलते हैं उसकी रेसिपी यह काफी विटामिन्स और मिनरल से भरपूर होता है और यह बहुत ही टेस्टी भी होता है तो चलिए श स्मॉल साइज का है और आधा बड़ी साइज का है इसको अच्छे से पहले दूल लीजिए इसे कैसे दूलना है इसका लिंक इस वीडियो के अंत में आपको मिल जाएगा यह देखिए हमारी फिश कितने अच्छ तरीके से क्लीन हो गई है अब शुरू करते हैं इसे मैंने वन फोर्ट टी स्पून रेड मिर्च पाउडर लिया है वन टी स्पून कश्मीरी मिर्च पाउडर लिया है सौल्ट इसमें टेस्ट स्वादनुसार मिला दीजे हल्दी हाफ टी स्पून लिया है दो चमच जिंजर गार्लिक का पेस्ट लिया है और इसमें थोड़ा सा मस्टर्ड ओयल भी डाला है लगबग एक टी स्पून अब इन सारे मसालों को अच्छे तरीके से मिला दीजिए ताकि ये मसाले मचली पे अच्छे से लपट जाएं और इसके बाद इसे फ्रेज में एक से दो घंटे के लिए रख दीजिए अगर आपको जल्दी फिश बनाना है तो आप इसे 10 मिनट के लिए बाहर भी रख सकते हैं मेरिनेशन का अच्छा तरीका होता है अगर आपके पास समय ज़्यादा है तो आप इसे फ्रेज में डालिए अधरवाइस इसे बाहर रख दीजे तो यह जल्दी हो जाएगा अब फिश को दो घंटे के बाद निकाल लिए हमने फिश को करारी बनाने के लिए इसमें डालते हैं दो टेबल इस्पून कॉर्ण फ्लार इससे फिश फ्राई क्रस्पी बनेगी इसे अच्छे तरीके से मिला लिजे ताकि कॉर्ण फ्लार पूरे फिश पे अच्छे से लग जाए और इसे दस मिनट के लिए बाहर छोड़ दीजे तो चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं इसे फ्राई करना फिश को फ्राई करने के लिए मैंने फोर टेबल स्पून मस्टर्ड ओयल को लिया है और इसे मेडियम आच पर डाल दिया है अब हमारा तेल गर्म हो गया है इसमें हमने फिश को डालना शुरू किया इस फिश को फ्राई होने में लगबग 3-4 मिनट लगेगा फिश को फ्राई होते समय एक साइड लगबग 1-2 मिन लगेगा आप इसे बीच बीच में देख लीजिए फिश को पलट दिया है ये सी फिश है और बहुत ही फाइदे मन्द फिश होती है इसमें वाइटामिन्स और मिनरल्स भरपूर मात्रा में होते हैं तो हेल्थ के लिए भी ये बहुत अच्छी है इसे मैं शेलो फ्राई कर रहा हूँ अब मेरी बड़ी फिश फ्राई हो चुकी है छोटे फिश को भी सिमलर तरीके से फ्राई करना है मीडियम आज पर तो दोस्तों तयार है हमारी क्रंची मांडेली फिश फ्राई सर्फ करने के लिए अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को जिक चार, हप्य कोकिग झापके न फिए रेसिपी